हर्याना से जुड़ी हर लेटिस्ट अपडेट के लिए घंती बजाएं और सब्सक्राइब करें स्टीवी हर्याना न्यूज सच के साथ खबर बेबाद माने सर्ज जमीन घोटाले मामले को लेकर ये बड़ी खबर पंचकुला की विशेश CBI कोर्ट में सुनवाई हुई पुर्व मुख्य मंत्री भुपेंडर सिंग घुर्डा और अन्य आरोपी कोर्ट में फेश हुए मामले में आज पूर्व मुख्य मंत्री भुपेंडर सिंग घुर्डा सही सभी आरोप्यों पर आरोपों को लेकर बहस शुरू हुई है मामले की अगली सुनवाई अब एक जुलाई को होगी एक जुलाई को भी आरोपों पर बहस चारी रहेगी इस वक्त की बड़ी खबर पंचकुला से आरे ही है जोहाँ पर मामले की अगली सुनवाई अब एक जुलाई को होगी एक जुलाई को भी आरोपों पर बहस जारी रहेगी अलगतार आपको ये बड़ी खबर बता रहे हैं इस वक्त की बड़ी खबर पंचकुला से आरे ही है जोहाँ पर माने सर्जमीन घुटाले मामले में आज सभी आरोपी को पर पेश हुए अब अगली सुनवाई एक जुलाई को होगी मामले में आज पूर्ब मुखे मलत्री भूपेनर सिंग घुटा सही सभी आरोपी आरोपों को लेकर बहस शुरू हुई मामले की अगली सुनवाई अब एक जुलाई को होगी एक जुलाई को भी आरोपों पर बहस जारी रहेगी खबर पर जारा जानकारी के साथ हमारे सहे होगी उमंक शुरान पॉन लाइन पर जुट चुके है उमंक जारना चाहेंगे क्या कुछ पूरा मामला मानिस तर जबीन भटाले मामले को लेकर आज बहस शुरू हुई है लेकिन अब अगली सुनवाई एक जुलाई को होगी जिसमें आज पूर मुक्यमन पर जबीन वक्रवाम पर देश्वे और आज सभी आरोपियों की मौझूदगी में जो आरोपों पर बहस रहे वो शुरू की गई है इसकी अगली सुनवाई एक जुलाई को होकर एक जुलाई को भी आरोप बहस रही और इस चैब ये बहस तो मुझे के बाद ही सभी आरोपे पर माने से लेंड के मामले में आरोप तहीजो है तीवे को दवार किये जाएँगे इसके साथ ही एक आरोपी जस्वन जिसकी अच्छी का आरोपों को डिस्चार्ज करने को लेकर पिशे सुन्माई के दरारा पचाब पुछ दरारा लगाई गई थी उसकी अच्छी का पर आज की दिया ही ने अपना जवाब दाकिल किया है और इस पर भी फैसला जो है वागी तारीक अनी एक मन्त्री पुपेंड सेंखो डाव रन्यारोपी कोर्ट में पेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश् कि अरे सिलिएर भाल सेंखो ऑले सेंखो चाहब है और अज भी झाहे थी दे, और बझाय.